आज मैं बात करने वाला हूँ बड़े Business के बारे में, बड़ा Business कैसे खड़ा किया जाए। अभी मैं गुजरात में था, एक कार्यक्रम में एक व्यक्ति मिले, उन्होंने कहा सर मैं आपकी बिजनेस ट्रेनिंग भी देखता हूँ, पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी देखता हूँ, आपके अभियान को भी मैं देख रहा हूँ, आप बहुत अच्छी तरह गाइड कर रहे हैं, लेकिन आप कभी समय मिले तो जरूर बताइएगा कि बड़ा Business कैसे खड़ा किया जाए या बड़े Business के क्या पैरामीटर होंगे, किस आधार पर Business को बड़ा बनाया जाता है या बड़ा कहा जाता है। मुझे लगा इस पर बात करनी चाहिए। बहुत सारे बिजनेसमैन जो मुझे सुनते हैं या जिन्हें लगता है कि मुझे Business करना है, बड़ा Business करना है, उनको शायद काफी मदद मिल सकती है। सबसे पहली बात तो मैं आपको एक राज की बात बताता हूं। क्या बड़े बिजनेसमैन बड़ा Business खड़ा नहीं करते, वो बड़ी टीम खड़ी करते हैं और बड़ी टीम Business को अपने आप बड़ा बना देती है। वहीं दूसरी ओर साधारण बिजनेसमैन क्या करते हैं, वो जीवन भर Business को बड़ा बनाने में लगे रहते हैं, वो टीम पर काम नहीं करते, टीम तैयार नहीं करते और वो कभी Business को बड़ा नहीं बना पाते। बड़े Business किसको कहा जाएगा, ये कैसे बनेगा, क्या पैरामीटर होगा? एक ही पैरामीटर है, आपके पास कितनी बड़ी टीम है। और आप, आपकी क्षमता हो सकता है हंड्रेड परसेंट आप अपनी क्षमता से काम कर रहे हैं, लेकिन आपकी एक लिमिटेशन है साहब। आप जितनी भी लिमिटेशन से काम कर रहे हैं, आप अपने मैक्सिमम कैपेसिटी पर रोज काम नहीं कर पाएंगे, और रोज काम करेंगे भी तो आपकी जो कैपेसिटी आठ घंटे की, दस घंटे की, बारह घंटे की, उतना ही काम कर पाएंगे। अब मान लीजिए एक व्यक्ति ऐसा है जो दस घंटे रोज लगातार काम कर रहा है और वहीं एक दूसरा व्यक्ति है जो खुद एक घंटा काम कर रहा है, लेकिन दस लोग उसके लिए दस दस घंटे काम कर रहे हैं, तो वो हर दिन सौ घंटे काम कर रहा है। एक घंटा काम करके भी सौ घंटे की प्रोडक्टिविटी मिल रही है, और सोचिए एक हजार लोग काम कर रहे हो तो, एक हजार लोग दस दस घंटा काम कर रहे हो तो, तो आप सोचिए कितना काम हो जाएगा। और हर काम आप नहीं कर सकते, आपकी लिमिटेशन है, आपकी क्षमता है, और मैं आपके नहीं कह रहा, मेरी भी क्षमता है, मैं भी हर काम नहीं कर सकता। तो हमें क्या करना है, हमें सिलेक्ट करना है कौन कौन सा काम केवल हम करें और कौन कौन सा काम टीम को दे दिया जाए और बड़ी टीम तैयार की जाए। ऐसे काबिल लोग ढूंढे जाए। आपको एचआर नहीं आता है कि एचआर में कैसे रिक्रूटमेंट की जाती है, उसके नियम क्या होने चाहिए, लोगों की साइकोलॉजी कैसे जज करनी है। एक बढ़िया एचआर रखो तो सही, और जब आप रख लोगे तब आपको एहसास होगा कि आपने कितना मिस कर दिया, आप कितने दिन से कितने बढ़िया टैलेंट को ढूंढने में नाकामयाब रहे, क्योंकि आपके अंदर वो क्षमता नहीं थी टैलेंट को पहचानने की। हर एक में होता भी नहीं। दुनिया का सबसे बड़ा हुनर क्या है? दूसरे के हुनर को पहचानना, और ये हुनर हर एक में नहीं होता है, जिसमें उसको रख लो। आपको फाइनेंस की नॉलेज नहीं है, आपको फाइनेंस समझ में नहीं आता है, फाइनेंस को मैनेज करना नहीं आता, किसी फाइनेंस के बंदे को रख लो, वो अपनी काबिलियत के आधार पर काम कर लेगा। आपको सेल्स नहीं आती, आपको सेल्स और मार्केटिंग में फर्क नहीं पता है, आपका एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग और सेल्स में फर्क नहीं पता है, तो आप कोई ऐसा व्यक्ति रखो जिसको नॉलेज हो, वो आपके लिए काम करना शुरू करेगा। और आहिस्ता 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 आप पाएंगे, जब आप अकेले काम कर रहे थे, मेहनत ज्यादा कर रहे थे, रिटर्न कमा रहा था, जब आपने टीम बनाकर काम करना शुरू किया, बढ़िया लॉयल टीम बना ली, अब आपकी मेहनत कम होती चली जाएगी, एफर्ट कम करके रिजल्ट ज्यादा आने शुरू हो जाएंगे। यही, यही पहला पैरामीटर है जो बताता है कि आपका Business बड़ा है, बड़ा बन रहा है या बड़ा बन सकता है।
मैंने कहा ना, बड़े बिजनेसमैन बड़ा बिज़नेस खड़ा नहीं करते, वो बड़ी टीम खड़ी करते हैं, टीम अपने आप बिज़नेस को बड़ा बना देती है। साधारण बिजनेसमैन केवल बिज़नेस को बड़ा करने में लगे रहते हैं। बड़ी फैक्ट्री बना दी जाए, बड़े प्रोडक्ट होने चाहिए, बड़ा ये होना चाहिए, बड़ी एडवर्टीजमेंट होनी चाहिए, रिज़ल्ट आए कि ना आए, पैसा लगाते रहिए। और ज्यादातर बिज़नेस भारत में आप देखिएगा पिछले 10-15 वर्ष में जितनी स्पीड से बिज़नेस ग्रो हुए हैं उतनी स्पीड से डाउनफॉल हो रहा है और ज्यादातर बिज़नेस घाटे में चल रहे हैं। उसका बड़ा कारण क्या है? ज्यादातर लोगों को लगता है मैं खुद डिसीजन मेकर हूँ और मैं अकेला डिसीजन लूँगा, मेरी टीम में कोई दो चार पाँच लोग होंगे भी तो वो डिसीजन मेकर नहीं होंगे, मैं अपने दिमाग से काम करूँगा। तो हर एक के दिमाग की क्षमता है भाई, मैं जो काम कर रहा हूँ मेरी क्षमता है, मैं अपनी क्षमता का हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन एक लिमिट तक ना, उसके लिमिट के बाद क्या, उसके बाद की कोई प्रॉब्लम आ जाए जो मुझे ना पता हो और मैं रिजिड हो जाऊँ, नहीं मैं तो किसी को रखूँगा नहीं, मेरे डिसीजन मेरे अपने होने चाहिए, मेरे डिसीजन में कोई तीसरा इंटरफेयर नहीं करेगा, मैं किसी को आने नहीं दूँगा, मैं किसी के हिसाब से चलूँगा नहीं। ऐसे बिज़नेस ग्रो नहीं करते। बिज़नेस में आपको ओपन माइंड होना पड़ेगा, बड़े बिजनेसमैन के नियम को, कायदे कानूनों को, उनकी साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा। बड़े बिजनेसमैन की साइकोलॉजी क्या होती है? वो ये मानते हैं मेरे बिज़नेस की ग्रोथ होनी चाहिए, चाहे मेरे आइडिया से हो या दूसरे के आइडिया से, क्या फर्क पड़ता है। और आपके लिए भी अगर आपको बिज़नेस बड़ा करना है, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या होना चाहिए? आपका बिज़नेस का बड़ा होना या आपके आइडिया के हिसाब से, आपके हिसाब से बिज़नेस का बड़ा होना? भाई बिज़नेस बड़ा होना चाहिए, सर का आइडिया हो या किसी और का हो, क्या फर्क पड़ता है? आइडिया फ्री का हो या पेड हो, क्या फर्क पड़ता है? बिज़नेस के काम आना चाहिए, बिज़नेस की ग्रोथ होनी चाहिए, बिज़नेस बड़ा बनना चाहिए। और बड़े बिजनेसमैन इसी साइकोलॉजी से बैठते हैं। वो वो बिज़नेस को बड़ा करने पर फोकस करने के साथ साथ आइडियाज पर फोकस करते हैं, वो लोगों पर फोकस करते हैं, वो लोगों से काम करवाने पर विश्वास रखते हैं, ना कि खुद काम करने पर। और उनका काम क्या है? उनका काम है लोग काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, लोग अपनी क्षमता का भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, लोगों के बढ़िया रिजल्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, उनसे काम करना नहीं आता है तो उन्हें सिखाया जाए, और अगर करना नहीं चाहता है तो उसमें मोटिवेशन रखा जाए ताकि उसकी इच्छा बन जाए काम करने की। और जब कोई काम नहीं कर रहा है और उसकी करना नहीं आता है, करना नहीं चाहता, आपको वो आइडेंटिफाई करना नहीं आता, तो उसके लिए आपको एचआर की जरूरत होगी, उसके आपको ट्रेनिंग की जरूरत होगी, उसमें आपको ऐसे लोगों की जरूरत होगी जो आपके बिज़नेस को आगे बढ़ाने में आपकी मदद कर पाए, ताकि आपका बिज़नेस बड़ा बन पाए। और ज्यादातर बिजनेसमैन प्रॉब्लम पता है क्या है? We don't have money problem, we don't have market problem, we have people's problem. लोगों की समस्या है, लोग ठीक नहीं है, लोगों की साइकोलॉजी ठीक नहीं है। जो बिज़नेस कर रहे हैं, खासकर से वो लोग जो फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर हैं, उन्हें समझ में नहीं आता कि बिज़नेस को बड़ा कैसे बनाया जाए, बिज़नेस को ब्रांड में कैसे कन्वर्ट किया जाए, और फिर वो बिज़नेस पे फोकस करते रहते हैं, पूरा दिन लगे रहते हैं, 18-18 घंटे, 20-20 घंटे काम करते हैं, और जितना वो कमा रहे हैं, अगर कहीं उससे आधा काम करेंगे ना, तो जितना कमा रहे हैं उससे ज्यादा सैलरी मिल जाएगी। अपने आप को सिर्फ बिजनेसमैन कह रहे हैं, एक्चुअल में वो नौकरी कर रहे हैं आधी सैलरी पर, अपनी क्षमता से आधी सैलरी, अपने काम से आधी सैलरी पर लॉयल है पूरे, अपने काम के प्रति लॉयल है, मेहनती है, पूरा कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं आ रहा है, बिज़नेस को बड़ा नहीं बना पा रहे, क्यों? क्योंकि प्रॉब्लम उनके एंड पर है, और उनके एंड पर प्रॉब्लम है तो उन्हें ठीक करने की, ठीक होने की जरूरत है।